Very good morning to all सबको आज के सुप्रभात। और सर्वप्रथम मैं नवीन जी, अभय जी, उनकी पूरी टीम, रश्मि जी हैं, प्रताप जी हैं और सारे जो अधिकारीगण यहाँ पे उपस्थित हैं, राजस्थान सरकार के जो सारे विभिन्न विभागों के अधिकारी उपस्थित, जिलाधिकारीगण और जो भी वीडियो से जुड़े हैं, मैं उनका बहुत बहुत हार्दिक आभार प्रकट करना चाहता हूँ कि उन्होंने आज ये एक बहुत अच्छी कार्यशाला का आयोजन किया है, जिसमें कि हम लोग और आप लोग मिलकर ये जो हमारे SDG कार्यक्रम को कैसे आगे बढ़ाएँगे उस पर चर्चा करेंगे और इस पर आपसे भी फीडबैक लिया जाएगा कि और उसमें हम क्या सुधार कर सकते हैं। तो इस पूरे दिन की चर्चा के बाद मुझे लगता है कि निश्चय ही इसमें आप लोग और हम लोग मिलकर प्रगति करेंगे। और नवीन जी ने जैसे बोला कि जो गोल है हमारे सत्रह SDG गोल हैं, उसको अब हमको गांव-गांव तक पहुंचाना है। ये पहले जो था ये SDG गोल, जैसे आप लोगों को पता है कि वो केवल राज्य स्तरीय लेवल पे ही मॉनिटरिंग होती थी। जो नीति आयोग की भी रिपोर्ट पब्लिश होती है वो स्टेट लेवल की पब्लिश होती है और बाद में उन्होंने डिस्ट्रिक्ट लेवल की पब्लिश करना शुरू की है। लेकिन अभी तक किसी ने ये उसको गाँव तक लेके कैसे जाएँ इसके बारे में किसी भी, मुझे नहीं लगता किसी विभाग ने बहुत सोचा होगा। तो इसलिए हम लोग जो पंचायती राज मिनिस्ट्री ने इसको लास्ट ईयर एक एक्सपर्ट कमेटी बैठाई और एक्सपर्ट कमेटी ने काफ़ी अच्छा काम किया। वो एक साल तक रिपोर्ट पे काम करते रहे और उन्होंने एक पूरा रिपोर्ट देकर कि कैसे इस कार्यक्रम को बढ़ाया जा सकता है उस पर, और तब से इस पे काफ़ी लेवल पे चर्चा हुई है। बहुत जगह कॉन्फ्रेंस हमारी हुई है। हमारी एक आइकॉनिक वीक हुई थी 17 अप्रैल से 24 अप्रैल तक लास्ट ईयर, जिसमें कि पूरे देश से करीब 5000 सरपंच और विभिन्न विभाग के अधिकारीगण भी शिरकत किए थे। उसके अलावा भी भारत के विभिन्न कोनों में हमारे विभिन्न थीमों पे का, काफ़ी कॉन्फ्रेंस हुई है। कुछ लोग आप, आप, आप लोग भी उसमें किए होंगे। तो ये जो कार्य चर्चा चल रही है लास्ट एक डेढ़ साल से चल रही है। तो इसका मकसद यही है, जैसे नवीन जी ने बोला है कि अब हमको SDG गोल के उपलब्धि हमको 2030 तक क्या, हमें तो लगता है कि कुछ गोल की उपलब्धि हम अगले तीन चार साल में ही कर लेंगे, है ना। तो लेकिन जस्ट एक अवेयरनेस के लिए मैं जानना चाहता हूं कि आप लोग के एक जनरल अवेयरनेस तो है सत्रह SDG गोल के बारे में, आ, कोई हाथ खड़ा करेंगे? कितने लोगों को पूरी विज्ञति है कि गोल के बारे में पता है आप लोगों को सत्रह SDG गोल? जरा just I want to know, अगर आप लोगों को कि आप लोग इस गोल के बारे में जानते हैं कि सत्रह SDG गोल क्या है हमारे, जरा हाथ खड़ा करेंगे तो मुझे पता चले कि आप लोग कितने लोग इस, है ना। नहीं तो उसको उसके बारे में मैं तौकीर जी को प्रेजेंटेशन बताऊं, थोड़ा उस पर पाँच दस मिनट लगाएंगे, है ना। तो ये जो देखिए, तो आप बहुत लोग हाथ खड़ा नहीं हुआ है, मैं देख रहा हूँ, है ना। तो मुझे <laughs> तो इसमें तो आप लोग की थोड़ी इसमें शिरकत की जरूरत पड़ेगी। और ये कोई नया गोल नहीं है, 2015 से चला आ रहा है कवायद। हम आज 2023 में बात कर रहे हैं ना, आठ साल से चली आ रही है। तो आठ साल तो हमारा ऐसे ही निकल गया और अब केवल सात साल बचे हैं।
तो सात साल में सत्रह गोल, और मैं वही बोल रहा हूँ कि ये सत्रह गोल जो हम जिस स्पीड से काम कर रहे हैं, बहुत सारे काम आप देखेंगे कि अगले दो तीन साल में ही हो जाएँगे। जैसे कि एक दो मैं एग्जांपल आपको दूँगा कि जैसे कि आपको हर एक घर में पानी की उपलब्धि हमें करानी है तो पानी की उपलब्धि जो जल जीवन मिशन है, स्वच्छ भारत मिशन है, उसके द्वारा तो 2025-26 तक ही हो जाएगी, है ना। आपको शिक्षा का भी जो है 2025-26 तक बहुत जगह हम लोग करा लेंगे आप। और उसके अलावा बहुत सारे जो हैं हेल्थ की भी जो काफी योजनाएँ आजकल चल रही हैं राज्य सरकार की और भारत सरकार की, तो इतने फ्लैगशिप प्रोग्राम चल रहे हैं ना, तो आप देखेंगे कि ये 2025 26 30 तक भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इशू है कि इसके बारे में सबको एक जानकारी होनी चाहिए। आप लोग अपना इंप्लीमेंट तो कर रहे हैं, एक प्रोग्राम आया उसको आपने एक टारगेट बनाया और इंप्लीमेंट कर दिया, लेकिन आपको अवेयरनेस नहीं कि हम कर क्यों रहे हैं और हम इसे क्या उपलब्धि करने जा रहे हैं, इसकी हमें अवेयरनेस नहीं है। प्रॉब्लम वहाँ पे है जो नवीन जी बोल रहे थे कि आप जो स्कीम इंप्लीमेंट कर रहे हैं उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए कि भाई हम ये कर क्यों रहे हैं और इसको करने से अगले दो साल में हम क्या हासिल करने वाले हैं। तो बेसिक और इस चीज की सूचना उपलब्ध कराई जाए। काम तो हो रहा है लेकिन सूचना नहीं है, है ना। आपके जिले स्तर पर आपको जिले अधिकारी भी हैं और राज्य अधिकारी भी हैं, उसकी भी सूचना बहुत सारे स्टेट में नहीं है, लेकिन काम हो रहा है। ऐसा नहीं कि आपके फ्लैगशिप प्रोग्राम नहीं चल रहे, काम हो रहा है लेकिन सूचना नहीं है हमारे पास। हमारे पास कोई ऐसा व्यवस्थित पोर्टल नहीं है, कोई ऐसा व्यवस्थित एक सूचनाबद्ध एक ये नहीं है कि उसकी हम एक, एक जगह पे जानकारी रखें और हम ये अपने को डिसाइड करें कि हम कितना प्रोग्रेस कर रहे हैं। तो अब ये इसलिए अब एक हो रहा है कि अब सारी पोर्टल पे हो, तो पोर्टल का सुविधा ये है कि उस पर सारी जानकारी रखी जाएगी, उससे आप मेजरमेंट कर पाएँगे कि हमने इस साल कितना काम किया, अगले साल कितना काम किया, और सैचुरेशन हम जब करने जा रहे हैं तो हम कितना परसेंट तक काम कर चुके हैं। अगर हमें 2030 तक कोई काम 100 परसेंट करने हैं तो, तो अभी 2023 में हम कितने परसेंट हैं, हम 50 परसेंट हैं, ठीक है। अगर एक गाँव में 100 200 घर है, 200 घर में हमने 20 घर कोई पानी की जब सप्लाई दी है तो आप बोलेंगे 20 परसेंट हम सेचुरेट किए हुए हैं। तो अगले साल बोलेंगे भाई हमने और 100 घर को पानी दिया तो हम 50 परसेंट हो गए। 24 में बोलेंगे हमने और दो बीस घर को दिया तो हम साठ परसेंट हो गए। तो इस तरह से ये, लेकिन ये तभी आप कर पाएँगे जब पोर्टल पे आप जानकारी देंगे। आप पोर्टल पे जानकारी नहीं रखेंगे तो कोई सूचना नहीं मिलेगी। आप बोलेंगे सर हमें पता ही नहीं हमने क्या काम किया है, तो हमने हमने SDG की उपलब्धि की कि नहीं की हमें पता नहीं है, है ना। तो इसलिए इस बार जो हम लोग कर रहे हैं, इसलिए हम लोग इस बार पूरा GPDP का चेंज कर दिए हैं कि ये सारी सूचनाएँ अब पोर्टल पे उपलब्ध करनी होगी। वो पंचायत में वो काम जो कौन सी भी डिपार्टमेंट करे, जो कौन सी डिपार्टमेंट करे, लेकिन उसकी सूचना उपलब्ध करानी आवश्यक है। नहीं कराएँगे तो GPDP अब क्या होगा, वो बन नहीं पाएगा, है ना। भले वो पंचायत काम करे ना करे, उस अन्य डिपार्टमेंट कर रहे होंगे, लेकिन उसकी सूचना आपको करनी पड़ेगी। तभी हम लोग हर एक साल वो नौ थीमों की मेजरमेंट कर पाएँगे, नौ थीमों का हम देख पाएँगे कि हम अभी तक कितना आगे गए हैं और हमें कहाँ तक पहुँचना है, है ना। तो इसके बारे में जो रोल जो है सारे नौ विभागों का, आपको एक भारत सरकार ने एक हमारे तीस मंत्रालय मंत्री सचिवों की एक ज्वाइंट रेजोल्यूशन है ना, और उसके अलावा धीरे धीरे सारे सब्जेक्ट पे भी नौ थीमों पे भी ज्वाइंट रेजोल्यूशन हुई है। लेकिन इसको आप लोग जरूर पढ़िएगा। इस पे भारत सरकार के तीसों सचिवों ने साइन करके एक ज्वाइंट रेजोल्यूशन निकाला था कि उनके सभी विभागों का क्या रोल है। तो मैं उसको एक बार पढ़ना चाहूंगा, उसमें इंग्लिश में तो आप जरूर समझेंगे, हिंदी में बताऊंगा। तो उसमें तीन कमिटमेंट सारे विभागों को करना है, इसलिए आपको यहाँ हमने बुलाया है। पहला कमिटमेंट ये है कि to identify potential of our respective ministries flagship programs, data, institutions and local targets to align with the nine SDG thematic areas. तो जो जितने भी आप लोग विभाग हैं, सबके आपके कार्यक्रम, आपकी जो डाटा है उपलब्ध हैं, वो डाटा को शेयर करना पड़ेगा, उसको GPDP पोर्टल तक लाना पड़ेगा, आपके कार्यक्रम की सारी सूचनाएं उपलब्ध करानी पड़ेगी और टारगेट्स भी जो हैं आपके, उसकी भी सूचना उसमें उपलब्ध करनी पड़ेगी। ये कमिटमेंट वन है। कमिटमेंट टू है to leverage the strength of Gram Panchayat development plan, whereby all ministries will come together to converge all their resources and infrastructure in setting local development agenda to find solutions for nine thematic areas reflecting goals and targets in a manner in which local planning, execution and monitoring of actions can contribute to synergistic and sustainable attainment of goals by 2030. इसका मतलब यह है कि आप जो सारे विभाग आएंगे उसकी जो लोकल प्लान्स और लोकल इंडिकेटर भी उसमें पोर्टल पे भी हमने जो भारत सरकार में ही सारे विभागों के साथ संपर्क करके हर एक थीम पे कितने लोकल इंडिकेटर हो सकते हैं उसकी भी सूचना उपलब्ध करा दी है और आपको आज पोर्टल पे हम दिखाएंगे। वो सारे ड्रॉप डाउन मेनू में है, आपको कोई एंट्री नहीं करनी है, कोई मेमोराइज नहीं करनी है। इस बार की जो पोर्टल है वो पोर्टल बहुत यूजर फ्रेंडली है, उसमें सारे चीज ड्रॉप डाउन है, कहीं आपको कोई टाइप नहीं करना है, आपको सब चीज ड्रॉप डाउन में जाते जाएंगे, दिखते जाएंगे कि भाई अगर हेल्दी विलेज आपको बनाना है तो उसके तीस इंडिकेटर हैं, वो तीस इंडिकेटर की फंडिंग किस किस फ्लैगशिप प्रोग्राम से हो रही है उसकी भी उसमें सूचना है पोर्टल में। लेकिन आपको करना क्या है, आपको करना ये कि वो जो इंडिकेटर है और फ्लैगशिप प्रोग्राम है उसकी सूचना पंचायत में उपलब्ध करानी है। मान लीजिए कि एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि मध्यान्ह भोजन का है, मिड डे मील का कार्यक्रम चल रहा है, तो जो मिड डे मील के अधिकारी हैं और जिस पंचायत का प्लान बन रहा है उस पंचायत में डाटा मध्यान्ह भोजन के अधिकारी को, जिला स्तरीय ब्लॉक स्तरीय अधिकारी को पंचायत को उपलब्ध करानी पड़ेगी कि भाई उस पंचायत में दो चार मान लीजिए चार स्कूल हैं, 400 बच्चे खाना खा रहे हैं और इतने बच्चों का पे हम इतनी धनराशि खर्च कर रहे हैं, तो आपका नंबर ऑफ बेनिफिशरी भी दिखना चाहिए और रिसोर्स एनवेलप भी दिखना चाहिए। ये टेंटेटिव हो सकता है, एग्जैक्ट हम नहीं पूछ रहे हैं कि भाई क्या मध्यान्ह भोजन पर आप इतना खर्च कर रहे हो, यूनिट कॉस्ट भी आप उसमें पोर्टल में दिखेंगे कि भाई ठीक है 400 बच्चे हैं, मध्यान्ह भोजन का यूनिट रेट पर डे का पांच रुपया पच्चीस पैसा, अच्छा जो भी है, है ना, तो उसके हिसाब से पूरी धनराशि खर्च हमने इस पंचायत में मध्यान्ह भोजन पे इतना काम किया है ना। आंगनवाड़ी का इतने आंगनवाड़ी सेंटर है, आंगनवाड़ी सेंटर में ये कार्यक्रम चल रहे हैं, ये फ्लैगशिप प्रोग्राम से उसकी फंडिंग हो रही है और उसमें इतने बेनिफिशरी हैं और इतने पैसे खर्च हो रहे हैं, है ना। उसी तरह से बाकी जो कार्यक्रम है, स्वच्छ भारत मिशन का है, जल जीवन मिशन का है, चाहे जो भी कार्यक्रम हो चल रहे हो, मनरेगा का हो, आवास योजना का हो, चाहे जो कौन सी जो जितने भी फ्लैगशिप प्रोग्राम है, स्वास्थ्य योजना का कार्यक्रम है, तो वो जितने भी फ्लैगशिप प्रोग्राम आप लोग जो सारे विभाग यहाँ बैठे हुए इंप्लीमेंट कराते हैं, उसकी सूचना पंचायतों तक उपलब्ध कराकर पोर्टल में दर्ज करानी पड़ेगी। अब आप बोलेंगे इसको जरूरत क्या है? जरूरत जब मैं शुरू में बताया, जरूरत इसलिए है कि आप खुद समझ पाए कि हम कितना अभी कहाँ पे हम खड़े हैं, और हर एक साल आप इंप्लीमेंट कर पाए कि हम हर एक साल कितनी प्रगति, अभी आप इंप्लीमेंट तो कर रहे हैं लेकिन आप वो सूचना नहीं रख रहे हैं, आपका सूचना नहीं है, पंचायत स्तर पे तो नहीं है, अब जिला स्तर पे है कि नहीं वो मुझे पता नहीं, उस स्टेट में जिला स्तर पे भी नहीं है, मैं जो देखा देख के आया हूँ। अब राजस्थान का क्या सिचुएशन है मुझे नहीं पता, बट बहुत सारे स्टेट में जहाँ के आया हूँ जिला स्तर पर भी ऐसी कोई सूचना उपलब्ध नहीं है, है ना, कि आप लोग का दो साल पहले कहाँ थे, इस साल आपने कितनी प्रोग्रेस की, अगले साल कितनी प्रोग्रेस की। तो इसलिए इस बार ये कहा जा रहा है कि भाई ये सारी जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है, पंचायत अल्टीमेटली सारा काम गांव में ही हो रहा है, तो क्यों नहीं इसकी सूचना उपलब्ध हो कि गांव से ही सारा चीज बनते बनते पूरा हर एक गांव की सूचना मिले, हर एक पंचायत की मिले, तभी आप पूरे राज्य की सूचना भी निकाल पाएंगे। माने लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का जो लोएस्ट यूनिट है, है ना, तीन स्तरीय पंचायती राज का, पंचायत ही है, तो पंचायत से जैसे सूचना मिलेगी तो पंचायत की सूचना मिलेगी, पंचायतों को आप इकट्ठा कर देंगे तो ब्लॉक की सूचना मिल जाएगी, ब्लॉकों को इकट्ठा कर देंगे तो जिले की सूचना मिल जाएगी, और जिले को इकट्ठा कर देंगे तो आपको राज्य की सूचना मिल जाएगी। हम लोग इसी पैटर्न पे एक अभी डेवलपमेंट इंडेक्स पे भी काम चल रहा है, आज उसका हमारे सेक्रेटरी साहब उसका एक मीटिंग भी ले रहे हैं, उसकी भी रिपोर्ट मोटा मोटी बन गई है और उसमें यही सब काम चल रहे हैं। उसमें इसमें तो हम लोग केवल 318 या 19 इंडिकेटर लगाए जो नौ थीम पे, लेकिन अभी जो पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स हम बना रहे हैं उसमें और भी इंडेक्स बढ़ा, इंडिकेटर बढ़ा के करीब 500 तक हम लोग जा रहे हैं उसमें, है ना। तो उससे धीरे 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 कंप्लीट पिक्चर पता चल जाएगी कि भाई हमारे पंचायतों की स्थिति क्या है। और नवीन जी ने जैसा बोला कि कोई चीज मुश्किल नहीं है, है ना। अभी आप देखें कि भारतवर्ष जो 10-12 साल जहां था और आज हम जहां पे खड़े हैं, बहुत चेंज आ गया है। आप गांव में जाइए, आपके अब सारे काम पेमेंट पेटीएम पे हो रहे हैं, मोबाइल पे हो रहे हैं। ऐसा कोई जगह नहीं है कि आपकी अब हर एक जगह आप जी मैंने कि मनरेगा का पेमेंट अब डायरेक्ट पेमेंट हो रहा है डीबीटी पे। तो ऐसा नहीं कि हम हम लोग भी और अगले सात साल में there has to be going to be transformational change, लेकिन उस वो कोई बाहर से आके नहीं करेंगे, वो हम ही लोगों को करना पड़ेगा, है ना। वो और कैसे होगा, सब जब मिलके करेंगे, जब हम लोग आप पंचायतों से जिला स्तरीय, ब्लॉक स्तरीय, ये सारे लोग जब मिलकर करेंगे और सही सूचना उपलब्ध करा के करेंगे, तब सारा कुछ होगा। आप जिस जिस भी क्षेत्र में देखेंगे तो वो सारे अभी राज्य के भी बहुत सारे फ्लैगशिप प्रोग्राम चल रहे हैं, देश के फ्लैगशिप पर चल रहे हैं, तो बट इशू ये है कि इनकी सारी व्यवस्था मिलकर होनी चाहिए और डुप्लीकेशन नहीं होना चाहिए। हम अब अब देखेंगे कि आपके ट्रेनिंग जो इंस्टीट्यूशंस हैं, शिक्षा इंस्टीट्यूशंस हैं, स्वास्थ्य विभाग के अपने ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, एग्रीकल्चर के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, वेटनरी के अपने हैं, तो अब जरूरत है कि इन सारे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन आपस में मिलकर काम करें। हम अलग कोई अपना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन अननेसेसरी पैसा खर्च ना करें। जिला स्तर पे अगर पंच, सरपंचों को ट्रेनिंग देनी है तो उसके लिए अलग कोई ट्रेनिंग जरूरत नहीं है। ऑलरेडी वहां पे हर एक जिले में तीन चार ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, उनकी बिल्डिंग है, उनके फैकल्टी है, तो क्यों ना उनको यूज करते ही पंचायतों को स्वास्थ्य पर ट्रेनिंग दी जाए, सरपंचों को जो पंचायत समिति जिला परिषदों को उनको एजुकेशन पे ट्रेनिंग दी जाए। तो जो, जो आपके जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है यहाँ पे आई थिंक हर एक जिले में जो डाइट होंगे बिल्कुल है, हेल्थ के भी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है बिल्कुल सॉइल कंजर्वेशन के हैं, एग्रीकल्चर के हैं, वेटनरी के हैं, मेडिकल के हैं। तो अब आप अब जरूरी है कि सब लोग आपस में आप लोग साझा करें, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट शेयर करें, ट्रेनिंग मटेरियल्स जो आप मटेरियल्स है वो सबको बताएं आप लोग। वो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, सब लोग आइसोलेशन में काम कर रहे हैं, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट अपना अलग काम कर रहे हैं, हेल्थ अपना अलग काम कर रहे हैं। तो वो अब जो आइसोलेशन वाला सिस्टम हमको धीरे धीरे हटाना पड़ेगा और कम से कम हमको पंचायत लेवल पे मिलकर काम करना पड़ेगा, तभी हम जो SDG गोल की उपलब्धि हम करा पाएंगे और तभी वो सारी सूचनाएं भी उपलब्ध करा पाएंगे। और इसी चीज के लिए ये सारे ज्वाइंट रेजोल्यूशन भारत सरकार में सभी मंत्रालयों ने एक ज्वाइंट रेजोल्यूशन किया था और सारे थीम पे किया था। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी यहाँ पे ऐसे ज्वाइंट रेजोल्यूशन सारे विभाग के सचिवगण मिलकर ऐसे ज्वाइंट रेजोल्यूशन हर एक थीम पे निकालें कि उसमें सारे कमिटमेंट की उसमें रिफ्लेक्शन किया जाए, जो तीन कमिटमेंट मैं पढ़ रहा हूं। कमिटमेंट जो था, to create an enabling environment at all levels and improve quality of governance by deepening this process further and jointly reviewing the progress regularly to take forward the localization of SDG in rural areas through PRI.
तो ये तीन जो कमिटमेंट है, ये तीन कमिटमेंट अगर हम ठीक से कर पाएँगे तब हम देखेंगे कि डुप्लीकेशन नहीं होगी। एक मनरेगा से जो काम चल रहा है फिर Finance Commission से हम ना करें, है ना। हेल्थ विभाग कुछ जाके ट्रेनिंग दे रहा है, फिर पंचायत वाले कुछ अपना ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज ना कर लें। तो ये सारे मिलकर जब करेंगे तो हम उस दिशा में हमको पूरी आगे हम बढ़ पाएँगे। तो इसलिए हमने आज ये वर्कशॉप रखा है। अभी मैं ज्यादा नहीं बोलूँगा, जब पोर्टल पे आएगी तो उसमें थोड़ा थोड़ा बीच में मैं बताऊँगा, लेकिन मैं इसलिए करा रहा हूँ कि सारे विभाग इसलिए बुलाएँ कि थोड़ा आप इसको देख लें और उसके बाद से आप अपने जिला अधिकारियों को भी तैयार करें, जिला अधिकारी ब्लॉक अधिकारियों को तैयार करें कि अगले 10, 12, 15 दिनों में जो रिक्वायर्ड डाटा जिस जो जो फ्लैगशिप प्रोग्राम की है उस पंचायतों को उसको उपलब्ध कराना शुरू करें। तो ये अगर वो डाटा आप उपलब्ध नहीं करा पाएँगे तो आपकी GPDP नहीं बन पाएगी। तो आपको अपने हर एक फ्लैगशिप प्रोग्राम के जो रिक्वायर्ड डाटा है पंचायत वाइज उसको आपका कार्य जरूरी है पंचायतों तक उपलब्ध कराई जाए, सो दैट पंचायतें उसको उस डाटा को यूटिलाइज करके अपने GPDP में रिफ्लेक्ट कर पाए। और जब आपको एक पता होगा मिशन अंत्योदय हमारा सर्वे चल रहा है, तो उसमें जहाँ पे ज्यादा प्रायोरिटी आप उसी काम को दें जहाँ पे आप पिछड़े पड़े हुए हैं, जहाँ ज्यादा आपका क्रिटिकल गैप ज्यादा आ रहा है, है ना। और पंचायतों को हमने दो चीज बोली है कि उनकी जो पंचायत की खुद की धनराशि है, Finance Commission का पैसा जो है, जो स्टेट हो चाहे सेंट्रल का हो, कम से कम 50% से ज्यादा राशि वो जिस संकल्प पे लिए हैं उसी पे खर्च करें। क्योंकि देखिए पंचायतों के पास जो धनराशि है वो बहुत लिमिटेड है, तो एक ही साथ वो नौ संकल्प पे, पे काम कर नहीं सकते हैं और उतनी कैपेसिटी पंचायत की नहीं है कि एक ही बार वो नौ संकल्प पे काम करना शुरू करें। तो हमने पंचायतों को हिदायत दे दी है कि आप एक इस बार एक ही एक संकल्प पे लें और उस संकल्प एक थीम पे संकल्प लें और उस थीम को सेचुरेट करें, क्या कि अब सेचुरेशन मोड पे काम करना है। राशि को इधर उधर छोटा मोटा पांच हजार दस हजार करके करने से आप वो पैसा का दिखता ही नहीं है काम। तो आपके पास जितना ही पैसा हो एक ही थीम लें, उस थीम में पंद्रह बीस एक्टिविटी लें और उसको सेचुरेट करें। और ऑलरेडी आप दो थीम पे काम चल ही रही है। ऑलरेडी पंचायत कमीशन जो जो सेंट्रल Finance Commission का साठ परसेंट ग्रांट है वो जल जीवन और एसबीएम में पैसा जा ही रहा है, तो ऑलरेडी दो थीम पे काम चल ही रहा है आपका। तो इस तरह से पंचायतें तीन थीम पर अभी काम कर रही है, क्लीन एंड ग्रीन विलेज हो गया और वाटर सफिशिएंट हो गया, दो थीम, तो उसकी भी सूचना आपको, काहे कि वो साठ परसेंट पैसा तो ऑलरेडी वहाँ जा ही रहा है। उसके अलावा पंचायत अपने जो लगता है कि जो भी एक थीम पे संकल्प लें, जो भी उनको वहाँ के जो लोकल जो उनकी ग्राम सभा डिसाइड करती है उस पे लेते हुए उस थीम को सेचुरेट करें। तो इसलिए ये कर रहे हैं कि सात साल में दो दो थीम, एक एक थीम लेकर सात साल में नौ थीम पे हम सेचुरेशन की दिशा में बढ़ें। तो मैं जो बोल रहा हूं कि कम से कम पचास परसेंट राशि ये उस थीम पे करें और बाकी जो पचास परसेंट जो भी राशि है उसको पंचायत अपने फील्ड नीड के अनुसार और काम पे भी कर सकती है, लेकिन और जो भी काम जो करेंगी पंचायत उनको वो पोर्टल पे ही दर्ज करानी पड़ेगी और पोर्टल मतलब किसी ना किसी थीम एक्टिविटी को चूज करके ही करनी पड़ेगी। तो इस बार हमने उसके लिए भी आपके हैंड होल्डिंग सपोर्ट के लिए एक मास्टर प्लान, मास्टर GPDP भी हर एक थीम का एक बनाया हुआ है, जो कि आज हमारे आपको दिखाएँगे। तो उससे भी पंचायतों को काफी सुविधा मिल जाएगी और आप लोगों को भी सुविधा मिलेगी कि उसके अनुसार आप डाटा की उपलब्धि अभी से कराना शुरू करें, सो दैट वो पंचायतों तक डाटा पहुँचे।
और वो डाटा पहुँचने से ही GPDP बन पाएगी। पहले जो GPDP बनती थी कि बस भाई वो मनरेगा का कुछ दिख गया, वो खड़ंजा दिख गया, ये दिख गया, वो Finance Commission, वो अब नहीं है। मतलब अब Thematic GPDP बननी है। इसलिए इस बार हम लोग ये इस तरह से हर एक स्टेट में जाकर कार्यशाला कर रहे हैं और हम ये बोल रहे हैं कि आप स्टेट लेवल ओरिएंटेशन करें। स्टेट लेवल ओरिएंटेशन के बाद आप district district level orientation करें और डिस्ट्रिक्ट वाले फिर ब्लॉक का ओरिएंटेशन करा के because ultimately जो ब्लॉक वाले हैं वो पंचायतों का हैंड होल्डिंग करके GPDP बनाने की में हेल्प करेंगे। तो इस तरह से प्रोसेस चलेगी और मार्च तक हम आशा करते हैं कि सारा कार्यक्रम आपकी हो जाएगी। लेकिन इसके साथ दो तीन चीज मैं और बोलना चाहूँगा और उसके बाद जब पोर्टल पे आएगी तब एक दो चीज इंटरवीन करूँगा कि उसके लिए जरूरी है कि जो हम बार बार से दो तीन साल से बोलते आ रहे हैं कि आपकी जो ब्लॉक लेवल जो यूनिट है, पीएमयू है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पीएमयू है और स्टेट लेवल पीएमयू, इसको आपको स्ट्रांग करना पड़ेगा। क्या कि अभी सारा डाटा इंटेंसिव काम है और भी सारा काम पोर्टल पे होना है, तो आपको वो जो हैंड होल्डिंग सपोर्ट जो देनी है पंचायतों को, वो ब्लॉक लेवल पे जो यूनिट है आपकी वो स्ट्रांग होनी चाहिए। वहाँ पे दो तीन आदमी होने चाहिए जो कि ब्लॉक लेवल को पंचायतों को जाके कंटिन्यूअस सपोर्ट करें। आपकी जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पीएमयू है वो स्ट्रांग होनी चाहिए, वहाँ भी दो तीन लोग चार लोग होने चाहिए जो कि कंटिन्यूअस इसको सपोर्ट करें। और स्टेट लेवल पीएमयू भी उतना ही स्ट्रांग होना जरूरी है। और ये सब नहीं करेंगे तो काम तो आप आगे काम बढ़ा नहीं पाएँगे। और इसके लिए हमारे पास I think, और धीरे धीरे ये हमको पंचायतों तक लेकर जाना पड़ेगा, पंचायतों तक मैन पावर रखनी पड़ेगी। नहीं करेंगे तो अब हम आप काम नहीं कर पाएँगे, है ना। वो जमाना चला गया कि भाई एक सेक्रेटरी था, कुछ भी करा के एक फीड कर दिया है उल्टा सीधा, वो GPDP बन गया, वो नहीं बन पाएगा। अब हमारी पोर्टल पे वो सारी इतने फ्लैक्स चेक्स एंड बैलेंसेस हैं कि आप GPDP नहीं बना पाओगे वो जब तक, because you have to do all sorts, because it is all lot of checks and balance there. तो इसके लिए अब मैं भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगले तीन चार महीने में आप सारे uh, करें और उसके लिए जहाँ से भी आपको सेंट्रल फ्लैगशिप प्रोग्राम्स हैं उनसे भी राशि उपलब्ध है, आपकी खुद की स्टेट की भी पैसे हैं उस, उसका भी पैसा यूज करें, हर एक डिस्ट्रिक्ट के भी अपनी यूनिट है उसको भी स्ट्रांग करें, ये करना पड़ेगा। नहीं तो फिर हम जो बात कर रहे हैं कि पंचायत की जो यूनिट है उसकी जो सिस्टम है वो इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से करने में थोड़ा उनको परेशानी हो सकती है, तो वो चीज को आप जरूर करवा लें अगले दो तीन चार महीने में और हर एक लेवल पे सपोर्ट करें। क्या है कि अब ये काम धीरे धीरे डाटा इंटेंसिव होना है और ये नहीं करेंगे तो थोड़ा जैसे कि हम हर एक स्कूल में टीचर रखते हैं, है ना, एक एक पंचायत में चार स्कूल हैं तो चार टीचर तो हम रखते ही हैं, आंगनवाड़ी कर्मी रखते हैं, आशा कर्मी रखते हैं, तो उसी तरह से अब हमको पंचायतों में भी सफिशिएंट मैन पावर रखना पड़ेगा, है ना। अब ये अब हम नहीं कह सकते हैं कि भाई ये जो सेक्रेटरी है वो चार पंचायतों का काम देख ले, एक इंजीनियर है वो चार पंचायतों का देख ले, एक डाटा एंट्री ऑपरेटर है दो पंचायतों का देख ले, वो अब जमाना अब चला गया, मैं बता रहा हूँ ऑनेस्टली। अब आपको सब लोगों को, मैं हर एक स्टेट को बोलता हूँ, बहुत सीरियसली सोचना पड़ेगा कि एक प्रॉपर मैन पावर हर एक पंचायतों में हमको अब स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, उसका रोड मैप बनाना पड़ेगा और अगले दो, एक साल, दो साल के अंदर ही सारी मैन पावर की बहुत स्ट्रांग उपलब्धि करानी पड़ेगी, वो करना पड़ेगा। इसका और कोई अल्टरनेटिव नहीं है। हर एक स्टेट में जो स्टेटों ने किया हुआ है, आप केरला में जाएँगे तो वहाँ एक पंचायत में आपको पंद्रह, बीस, पच्चीस लोग मिलेंगे और बड़े अच्छे काम कर रहे हैं। वहाँ तो पंचायत लेवल पे ही आपकी सारी सर्विस डिलीवरी हो रही है, वहीं से सारे एक जगह लोग आते हैं, सारे सर्टिफिकेट से लेकर सारा काम, लोगों को जिला ऑफिस जाने की जरूरत ही नहीं है, ब्लॉक ऑफिस जाने की जरूरत नहीं है, पंचायत ऑफिस ही उनका सारा काम करता है, सारे टैक्स कलेक्शन से लेकर सारा काम होता है। तो अब हमको पंचायतों को एक जो हम सही में बोलते हैं यूनिट ऑफ गवर्नेंस, उस दिशा में मूव करना पड़ेगा कि वहीं पर लोगों को सारी सर्विस मिले, ऑनलाइन मिले और लोगों को ईज ऑफ लिविंग की जो बात हम करते हैं, गवर्नेंस की जो बात करते हैं, वो सारी मिले। तो इस दिशा में हमको मूव करना पड़ेगा। तो स्लोली हमको उसका प्लानिंग करनी चाहिए और अभी हम लोग थोड़े देर के बाद पोर्टल के बारे में आएँगे, तब मैं उससे जहां भी जरूरत पड़ेगी आपको हम लोग बताएंगे और उसके साथ आपकी भी जो फीडबैक होगी, आप भी निर्भीक होकर आपको जो भी लगता है कि जहां गैप है बताइए, because interaction से ही हम चीजों को जो त्रुटि होती है उसको हम सॉर्ट आउट कर पाते हैं। तो इसके साथ मैं आपको बहुत धन्यवाद देता हूँ। धन्यवाद।